Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे बच्चों में पाई जाने वाली cradle cap के बारे में। इसमें क्या होता है कि जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनमें जन्म के तुरंत बाद एक वाइट कलर की, येलो कलर की या ब्राउन कलर की लेयर सिर में देखने को मिलेगी। कई बार ये दो महीने से लेकर के आठ महीने के बच्चों के शरीर पर पाई जाती है। ये बच्चों के सिर पर भी हो सकती है, फेस पर भी हो सकती है, नाक के नीचे या फिर जो नेपी वाली जगह होती है यानी कि डायपर वाली जो जगह होती है वहाँ पर देखने को मिलती है। लेकिन काफ़ी रेयर केस होते हैं जब ये बच्चों के सिर के अलावा उनके शरीर पर देखने को मिलती है। तो यही cradle cap के कुछ लक्षण थे। तो आइए अब हम इसके कारणों की बात कर लेते हैं। कई डॉक्टर्स का मानना है कि प्रेगनेंसी के दौरान बच्चे के शरीर में हार्मोन्स के रह जाने की वजह से बच्चे में cradle cap बनने लगती है, लेकिन एग्जैक्ट इसका रीज़न अब तक पता नहीं चल पाया है। कुछ पेरेंट्स में हीन भावना आ जाती है, उनको लगता है कि वो बच्चे के शरीर की ठीक से साफ़ सफाई नहीं कर पाए हैं, जिसकी वजह से उनके शरीर पर मैल जमने लग गया है। लेकिन चिंता मत कीजिए, कारण चाहे जो भी है, इसकी जो रेमेडीज़ हैं या जो घरेलू उपाय हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। आपने क्या करना है कि रात को सोने से पहले आपको बच्चे के शरीर पर जहाँ जहाँ ये देखने को मिलती है वहाँ पर नारियल के तेल से हल्के हाथों से मसाज करनी है, या फिर रोज़ नहलाने से एक घंटा पहले आप बच्चे के शरीर पर या सिर पर नारियल के तेल से हल्के हाथों से मसाज कीजिए। और उसके बाद क्या करना है कि आपने एक घंटे के बाद किसी सॉफ्ट ब्रश से बच्चे के सिर से कैप उतारने की कोशिश, लेकिन ध्यान रहे कभी भी ये कोशिश ना करें कि आपने सिर्फ एक ही दिन में बच्चे के सिर से इस कैप को उतारना हो।
करनी है। इसे
क्या होगा कि बच्चे के सिर से ब्लड आ सकता है, बच्चे को पेन हो सकता है और साथ में बच्चे को इन्फेक्शन भी हो सकता है। आपने डेली ये प्रोसेस रिपीट करना है जब तक कि बच्चे के शरीर से ये कैप उतर ना जाए। तो ये कुछ रेमेडीज़ या उपाय थे जो बच्चों के सिर से cradle cap को उतारने में हेल्पफुल रहेंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि बच्चे को ईचिंग हो रही है या बच्चे को अनकंफर्टेबल फील हो रहा है तो आपने एक बार बच्चे को ज़रूर डॉक्टर से दिखा लेना है।
I hope
cradle cap के कारण, लक्षण और घरेलू उपाय तो आप जान ही गए होंगे। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बेल आइकॉन जरूर प्रेस करना, जिससे कि आने वाले टाइम में मैं जो भी नई वीडियोस अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए।
बोलिए।